Hello friend, welcome my YouTube channel. मैं हूं वर्षा और आप देख रहे हैं लाइफ मंत्रा वाइब वर्षा। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में मैं आपके साथ में कुछ बेडशीट एंड कुछ कर्टन शेयर कर रही हूं जो कि मैंने लिए हैं फ्लिपकार्ट से। ये सारी चीज़ें कैसी निकली हैं उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और इनमें से आपको कुछ भी पसंद आता है तो सभी के जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए फिर फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बता देते हैं कि ये सारी चीज़ें कैसी निकली हैं, आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए फिर सारी चीज़ें आपको फटाफट से दिखा देते हैं। तो देखिए, फर्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ बेडशीट। तो तीन मैंने बेडशीट ली हुई हैं डबल बेड की और तीनों ही जो है वो कॉटन की बेडशीट हैं। तो देखिए ये हैं कुछ इस तरह की। मैं यहाँ पे ना आपको पिलो दिखा रही हूँ और साइड में मैं बेडशीट को बिछा के दिखा दूँगी, क्योंकि इतनी बड़ी बेडशीट को मैं ऐसे दिखाऊँगी तो आपको समझ में नहीं आएगी। कपड़े की क्वालिटी बहुत अच्छी है, एकदम प्योर कॉटन इसका कपड़ा है, तो काफ़ी अच्छी है। साइड में आप देख सकते हैं कि ये बेड पे बिछने के बाद में कितनी सुंदर लग रही है। तो देखिए सेकंड है ये ब्लू कलर की बेडशीट, जिस पे कि काफ़ी बड़ा सा स्माइली बना हुआ है। देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। बच्चों के रूम में अगर आप इसको बिछाओगे तो काफ़ी सुंदर ये लगने वाली है। तो इसका भी मैं आपको पिलो कवर दिखा देती हूँ और बेडशीट को बिछा के मैं आपको दिखाऊंगी, जो कि मैं साइड में लगा दूँगी। तो देखिए ये है कुछ इस तरह का, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। मैं पिलो कवर आपको दिखा रही हूँ। ये एक बड़ा सा स्माइली बना हुआ है और पास में ये छोटे छोटे स्माइली इसमें बने हुए हैं। काफ़ी प्यारी लग रही है, बहुत ही सुंदर लग रही है बिछने के बाद में, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। इसका फैब्रिक है प्योर कॉटन, काफ़ी अच्छी ये बेडशीट अगर आपको पसंद आ रही है तो आप ज़रूर लें, काफ़ी अच्छी है। ठीक है, उसके बाद में ली है मैंने ये लाइट पिंक कलर की बेडशीट, जो कि बिछने के बाद में बहुत ही प्यारी लग रही है, लेकिन धुलने के बाद में इसका जो फैब्रिक है वो कॉटन सिल्क टाइप का इसका फैब्रिक है, एकदम प्योर कॉटन नहीं है। और वैसे जब ये आई थी तब एकदम प्योर कॉटन लग रहा था, लेकिन धुलने के बाद में ये इस तरह का निकला है, कुछ सिल्क कॉटन टाइप का जो फैब्रिक होता है उस टाइप का। और जो दो बेडशीट मैंने आपको पहले दिखाई हैं उनका जो फैब्रिक है वो एकदम प्योर कॉटन है, तो वो अगर आपको पसंद आ रही है तो उनको आप ले सकते हैं। ये वाली के लिए मैं आपको नहीं बोलूँगी कि आप इसको लें, ठीक है। तो उसके बाद में मैंने ये कर्टन्स लिए हैं जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इनमें ना कई सारे कलर आपको देखने को मिलेंगे।
मतलब कि जो मैंने लिए हैं इसमें मतलब जो लाइट पिंक एंड फिर डार्क है, रेड, कुछ इस तरह के कलर्स हैं। एंड इसमें ना एक ब्लू कलर भी था, तो आप देख सकते हैं जो भी आपको पसंद आ रहा है। कर्टन्स काफ़ी अच्छे हैं, मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और साथ में दिए गए बेल बटन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए ये लगे हुए हमारे पुराने कर्टन्स, तो इनको हम हटा देते हैं और यहाँ पे हम लगाएंगे नए कर्टन। तो ये है ना पाँच फुट हैं और अभी मैंने जो मंगाए हैं वो हैं सात फुट। तो ये दीवार काफ़ी ख़राब हो रही थी, इसी की वजह से मैंने कर्टन्स लॉन्ग में लिए थे ताकि ये छुप जाए। तो फटाफट से मैं इनको लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसे लग रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड, लगाने के बाद में ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और मेरी जो दीवार ख़राब हो रही थी विंडो के नीचे वो भी इनसे छुप गई है। तो दीवार भी काफ़ी अच्छी लग रही है एंड पूरे रूम में एक अच्छा सा लुक आ गया है। तो मुझे तो ये बहुत पसंद आए, आपको कैसे लगे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर।
उसके बाद मैंने लिया है एक ये चार बाई छः का मैट जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इसको भी मैंने फ़्लिपकार्ट से ही लिया है। आप वीडियो में खुद ही देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जब आप इसको अपनी बालकनी वगैरह में डालेंगे ना तो उसमें एक अलग ही लुक आएगा। और नीचे की साइड में इसमें छोटे छोटे छिन दिए हुए हैं ताकि जो बारिश वगैरह कभी हो जाती है तो उसका पानी इसमें से निकल जाए। आजकल तो लोग दीवारों पे भी इसको लगवाते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है।